मुंबई में नवजात शिशुओं को बेचने वाले गिरोह का पर्दाफाश किया गया है। आपको बता दें कि मुंबई में क्राइम ब्रांच ने एक ऐसे गिरोह का पर्दाफाश किया जो नवजात शिशुओं को बेचता था। क्राइम ब्रांच ने सात महिलाओं और दो पुरुषों समेत नौ लोगों को काबू किया है। वहीं इन सभी लोगों को 21 जनवरी तक हिरासत में भेज दिया गया है। यह गिरोह साठ हजार रुपए में नवजात बच्ची और डेढ़ लाख रुपए में बच्चों को बेचता था। गिरोह ने छह महीनों में चार बच्चों को बेचा है। पुलिस को प्रारंभिक जांच में पता चला है कि छह महीनों में चार बच्चों को बेचा गया है। हालांकि पुलिस को इस बात का संदेह है कि बेचे गए बच्चों की संख्या इससे ज्यादा हो सकती है। क्राइम ब्रांच शाखा एक ने शनिवार को कई आरोपितों को काबू किया था। बताया तो यह भी जा रहा है कि आरती पैथोलॉजी लैब टेक्नीशियन है और गिरोह का संचालन करती है। गिरफ्तार आरोपियों के तहत आईपीसी और जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के तहत मामला दर्ज किया गया है। पुलिस ने आठ मोबाइल फोन जब्त कर लिए हैं। इन फोन में बच्चों की फोटो और व्हाट्सएप चैट मिले हैं। बता दें कि पुलिस एसआई योगेश चौहान और क्राइम ब्रांच शाखा एक की मनीषा पवार को गिरोह की महिला की सूचना मिली। सूचना में पता चला कि एक महिला बच्चों को बेचने में लिप्त है और बांद्रा ईस्ट में रहती है। जब इस बारे में जांच पड़ताल की गई तो पता चला कि रुखसर शेख नाम की महिला है और उसने हाल ही में एक बच्ची को बेचा है। जब रुखसर शेख से पूछताछ की गई तो दूसरी आरोपित महिला के बारे में पता चला। महिला ने बताया कि शाहजहां जोगिलकर ने रूपाली वर्मा के जरिए अपने बच्चे को पुणे स्थित एक परिवार को बेचा है। चौदह जनवरी को पुलिस टीम ने तीन आरोपितों को हिरासत में लिया। रुखसर शेख ने पुलिस को बताया है कि 2019 में उसने अपनी बच्ची को साठ हजार रुपए में बेचा था और डेढ़ लाख रुपए में बेटे को बेचा था। शाहजहां ने बताया कि 2019 उसने अपने बेटे को साठ हजार रुपए में धारावी स्थित एक परिवार को बेचा था। बताते चले कि महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई में क्राइम ब्रांच ने नवजात शिशुओं को बेचने वाले एक गिरोह का पर्दाफाश किया है। क्राइम ब्रांच ने सात महिलाओं और दो पुरुषों समेत नौ लोगों को काबू किया है। गिरोह साठ हजार रुपए में नवजात बच्ची और डेढ़ लाख रुपए में लड़के बेचता था।